हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय संस्कृत लेके आए हैं, जो कक्षा-8वीं के लिए। और इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश शासन शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और ये एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको तैयारी अधिक से अधिक तैयारी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से ही करना है, क्योंकि आपको इसी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से वार्षिक परीक्षा या अर्धवार्षिक परीक्षा है उसमें पूछा जाएगा। क्योंकि आपकी क्लास 8वीं है, 8वीं क्लास यानी मीन्स बोर्ड परीक्षा होगी और ये बोर्ड परीक्षा में आपको अच्छे से तैयारी करके जाना है, जिससे आप परीक्षा में पास हो सकें। चलिए देखते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको पार्ट 16 पढ़ाएंगे। पार्ट 16 में क्या दिया है, कवित्वं कालिदास से, किसके बारे में बताया गया है? कालिदास के पास षोडश पाठ है ना, 16 पाठ है आपका। चलिए इसमें देखते हैं क्या दिया हुआ है। जो आपका पाठ 16 कवित्वं कालिदासस्य, इसके बारे में यहाँ संक्षिप्त परिचय दिया। देखते हैं इसमें क्या दिया संक्षिप्त परिचय में। लौकिक संस्कृत साहित्य का आरंभ महर्षि वाल्मीकि कृत रामायण से होता है। इसे संस्कृत साहित्य का आदि काव्य भी कहा जाता है। शैली की दृष्टि से संस्कृत साहित्य को चार भागों में बांटा जा सकता है। लौकिक संस्कृत साहित्य के उपजीव्य मुख्य ग्रंथ वाल्मीकि कृत रामायण, व्यासकृत महाभारत तथा श्रीमद् भागवत महापुराण। सर्गबंधो महाकाव्यम अर्थात महाकाव्य सर्गों में बंधा होता है। आचार्य भामह, दंडी और आनंदवर्धन, विश्वनाथ, सम्मट, मम्मट, माघ, श्रीहर्ष, बाणभट्ट जैसे महनीय कवियों की अविरल एवं अद्वितीय परंपरा है, जो अनादिकाल से लोक जनमानस में जन कल्याण की कामना के साथ सतत प्रभावित है। प्रस्तुत पाठ में हम महाकवि कालिदास का जीवन परिचय एवं उनके ग्रंथों के विषय में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। महाकवि कालिदास को कवि कुल, कवि कुल गुरु की उपाधि से भी अलंकृत किया है। विश्व की प्राय सभी भाषाओं में इनके ग्रंथों का अनुवाद मिलता है। विद्यार्थियों को संस्कृत की दीर्घ परंपरा को विस्तार में बताइए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आप, इसके बाद देखते हैं आप पाठ में जो प्रश्न उत्तर दिए प्रश्न को उत्तर देख लेंगे। निर्देश है बहुविकल्पी प्रश्न। प्रश्न नंबर 1, उपमा विश्व प्रसिद्धा। उपमा विश्व प्रसिद्धा। चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको आंसर बताना है कि सही आंसर क्या होगा। अ नंबर भारमहीस्य, ब नंबर कालिदास्य, स नंबर भवभूतेय और द नंबर अंबिका दत्त व्यासस्य। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ब नंबर कालिदासस्य। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 2, काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या। यहाँ इसके चार ऑप्शन में से चार सही आंसर क्या है आपको ये बताना है। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? द नंबर का शकुंतला। जो आपका प्रश्न नंबर दो था, इसका सही आंसर हो गया द नंबर शकुंतला। इसके बाद निर्देश है एक पदेन उत्तर लिखत। प्रश्न नंबर तीन, संस्कृत साहित्यस्य सर्वश्रेष्ठ कवि कः अस्ति? प्रश्न क्या है आपका? संस्कृत साहित्य का, यानी कि आपका संस्कृत साहित्य के सर्वश्रेष्ठ कवि कौन हैं? तो आप उत्तर बता देंगे कालिदासा। कौन है? कालिदास। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार, ऐश्वर्य यदि वाच्छसि तहिर किम सेवताम? तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? अभिज्ञान शाकुंतलम। प्रश्न क्या था आपका? यदि ऐश्वर्य चाहते हो तो किसकी सेवा करनी चाहिए? तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? अभिज्ञान, अभिज्ञान शाकुंतलम। मीन्स क्या हुआ? इसका सही आंसर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच क्या कह रहा है? मालविकाग्नि मित्रम। मीन्स क्या हुआ? मालविकाग्नि मित्र नाटक में कितने अंक हैं? इति नाटके कति अंड अंका सन्ति। तो इसका सही आंसर आ जाएगा पंच। प्रश्न नंबर छः देखिए, मेघ यक्षस्य दूतः कस्मिन् खंड काव्ये अभवत्? तो आप इसका सही आंसर आ जाएगा मेघ दूते, यानी मेघ यक्ष का दूत किस खंड काव्य में हुआ? तो आपका उत्तर हो जाएगा मेघदूते। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर सात, दूत मार्गस्य वर्णम की दृश्यम दृश्यमस्ति? तो आपका उत्तर कहाँ से चालू कर देंगे आप? यहीं से प्रश्न से। दुर्गत मार्गस्य वर्णम नैसर्गिकम अतिरमणीयम अस्ति। प्रश्न यह था कि दुर्ग दूत मार्ग का वर्ण कैसे है? तो आप उत्तर बता देंगे दूत मार्ग का वर्ण नैसर्गिक और अत्यंत रमणीय है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर आठ, सर्व किम पश्यतु? सर्व किम पश्यतु, सब क्या देखे? तो आपका उत्तर हो जाएगा सर्व भद्राणी पश्यतु, सब कल्याण देखें। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है? स्वामी कार्तिकेयस्य अवतार कथा कुत्र प्राप्ते? स्वामी कार्तिकेय की अवतार कथा कहाँ पाई जाती है? तो आपका प्रश्न उत्तर कैसे लिखेंगे? यहाँ से आप चालू कर देंगे। स्वामी कार्तिकेयस्य अवतार कथा, आप प्रश्न से ही यहाँ तक लिख दिए, कुत्र के स्थान पर लिख देंगे कुमार, कुमार संभवे प्राप्ते। तो जो आपका स्वामी कार्तिकेय की अवतार कथा कुमार संभव में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर दस, कालिदास महोत्सव कुत्र आयोज्यते? प्रश्न क्या है आपका? कालिदास महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? तो आप उत्तर कहाँ से स्टार्ट करेंगे? यहीं से स्टार्ट कर देंगे। कालिदास महोत्सव कुत्र के स्थान पे आ जाएगा? उज्जैन्याम अन्यत्र च आयोजते। तो कहाँ पे आयोजित होता है? कालिदास महोत्सव उज्जैनी और अन्यत्र आयोजित होता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दस का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रश्न नंबर ग्यारह में दिया है, तालिका है निर्माण कृत्वा कालिदास से समस्त ग्रंथ संक्षिप्त वर्णन कुरत। इसमें क्या कहा है आपको, जो तालिका दी है, तालिका का निर्माण करके कालिदास के समस्त ग्रंथों का संक्षिप्त परिचय, संक्षिप्त वर्णन कीजिए कहा है। तो यहाँ पे हमने ग्रंथों के नाम लिख दिए, उसके सर्ग और अंक लिख दिए और विषय वस्तु ये बता दिए। जैसे आपका अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविका मित्रम, विक्रमोर्वशीयम, कुमार संभवम, रघुवंशम, मेघदूतम, ऋतु संहारम और उसके सर्ग और अंक यहाँ पे बता दिए, सप्त और अंका, पंच अंका, पंचका। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको लिख दिया और उसके विषय वस्तु के बारे में आप यहाँ लिख देंगे। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह में क्या कहा है, मेघदूतम कालिदासस्य जीवनेन सह कीदृश संबंधः इति लिखत। क्या कहा है, मेघदूत कालिदास के जीवन के साथ कैसे संबंध हैं, लिखिए। तो आप उत्तर बता देंगे, उज्जैनी कालिदासस्य जन्मस्थली इति केचित् अन्य विदर्भमयीमपि मन्यन्ते वेदभिरीतितर्केण मेघदूत प्राणेन च अद्यापि उज्जैन्याम् अन्यत्र च प्रतिवर्ष देव प्रबोधयन्ता कालिदास महोत्सव विशिष्ट रूपेण आयोज्यते। यतः तस्य मेघदूते यक्ष यक्षस्य शापमोक्ष देव प्रबोधिनी नामेव जातः। यक्ष त्याजेन महाकवि आत्मव्यवस्था प्रस्तुतवान् इति विदुषा मतम्। अतः देव प्रबोधिनी तिथि महाकवे उत्सव दिवसः न तो जन्म दिवस दिवसः जन्म दिवसो शोध विषयतो वर्तते। तो ये आपका प्रश्न नंबर बारह का उत्तर कंप्लीट हुआ। उसको हिंदी में क्या हुआ, उज्जैनी कालिदास जन्म स्थली है, कुछ अन्य विदर्भ भी माने जाते हैं, अन्य विदर्भ भी माने जाते हैं। मेघदूत के प्रणाम से आज भी उज्जैनी में और अन्यत्र प्रतिवर्ष देव प्रबोधिनी के दिन कालिदास महोत्सव विशेष रूप से आयोजित होता है। अतः तस्य मेघदूते अक्षय। तो इस प्रकार से बच्चों आपका ये प्रश्न नंबर बारह का उत्तर आप कंप्लीट कर सकते हैं, चाहे तो इसे छोटा करके भी लिख सकते हैं। इस प्रश्न के साथ ही आपका पार्ट सोलह कंप्लीट होता है। यदि बच्चों आपको जो पार्ट विषय संस्कृत का पार्ट सोलह बताए, इसके प्रश्नों के उत्तर दिए आपके समझ आए हों तो आप हमारे चैनल Ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।